Hello my dear students, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Dream Classes में। और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग 500 इंपॉर्टेंट OBJECTIVE क्वेश्चंस का सॉल्यूशन कर रहे हैं। तो पहली क्लास हो चुकी थी, 16 OBJECTIVE क्वेश्चंस हमने सॉल्व करा था और आज से हम लोग फिर से 17 से शुरू करते हैं। सभी लोग हमारे साथ लाइव आके जुड़ जाइए, हमारे साथ कनेक्ट हो जाइए। और ये टॉप 500 PREVIOUS YEARS OBJECTIVE questions हैं जो आपके इस बार के बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए नए सिलेबस, नए पैटर्न के हिसाब से ये बहुत मददगार साबित होगा। और जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाइए सभी स्टूडेंट्स। और जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा है, 17 नंबर क्वेश्चन से हम लोग आज शुरुआत करेंगे। ये दूसरी क्लास है, जल्दी से जुड़ जाइए। हमारा दूसरा क्लास है, क्वेश्चन नंबर 17 से हम लोग शुरुआत करेंगे। और पहला सवाल जो क्वेश्चन नंबर 17 है, जिसमें रखा गया है कि लेंज का नियम किससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 17, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे है। लेंज का जो नियम है वो किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन आवेश से, द्रव्यमान से, ऊर्जा से और संवेग के संरक्षण से। चार विकल्प आपके स्क्रीन पे रखे हुए हैं, जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये टॉप 500 OBJECTIVE क्वेश्चंस में हमने इसको शामिल किया है। ठीक है, अभी तो मात्र पहला ही क्लास हुआ है, ये दूसरा हमारा चल रहा है जिसमें टॉप 500 OBJECTIVE क्वेश्चंस का हम सॉल्यूशन करेंगे। और स्क्रीन पे दिख रहा है आपको कि लेंज का नियम संबंधित है आवेश से, द्रव्यमान से, ऊर्जा से या संवेग के संरक्षण सिद्धांत से। क्वेश्चन नंबर 17, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है और जो इसका आंसर होगा वो मैं देख पा रहा हूँ बच्चे धीरे धीरे हमारे साथ जुड़ रहे हैं, काफ़ी सारे बच्चे जुड़ रहे हैं और आंसर भी आ रहा है, फटाक फटाक आंसर दे रहे हैं। और बहुत सारे बच्चे, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने टेलीग्राम पे भी डाला था और यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट में भी डाला था कि बिल्कुल इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी, ऊर्जा से। लेंज का जो नियम है वो संबंधित है ऊर्जा से, ये क्वेश्चन नंबर 17 में कहा गया है। ठीक है, जिसको, जिस स्टूडेंट को क्वेश्चन आंसर नहीं आ रहा है वो अपनी कॉपी में नोट करेंगे क्योंकि ये टॉप 500 OBJECTIVE क्वेश्चन में इसको शामिल किया गया है। तो सिंपल सी बात है, नए सिलेबस के आधार पर ये क्वेश्चन हम आपके सामने रख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 18, जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है कि प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्गमूल औसत वर्ग मान का जो रेशियो होगा वो कितना होगा। क्वेश्चन नंबर 18, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्गमूल औसत वर्ग मान का जो रेशियो होगा वो कितना होगा। ओनली 2 या रूट टू, वन बाई रूट टू या वन बाई टू, चार विकल्प। रूट टू है तो नीचे डिवाइडेड बाई वन कर सकते हैं, यानी रूट टू रेशियो वन हो जाएगा। पहला ऑप्शन 2 है तो टू बाई वन लिख सकते हैं, यानी टू रेशियो वन हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से आंसर बताइए कि प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्गमूल औसत वर्ग मान का अनुपात क्या होगा। हाँ जी, और एक बात और, Dream Classes के ऐप पर क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है और समझिए स्टार्ट हो ही गया है। ऐप को डाउनलोड करिए और क्रैश कोर्स ज्वाइन करिए। क्रैश कोर्स की खासियत ये है कि आप तीन से चार महीने में, जी हाँ, नब्बे से सौ दिन में पूरी तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल शुरू से अंत तक। जी मैं बार बार बोल रहा हूँ, शुरू से अंत तक। Dream Classes का ऐप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, नहीं तो स्क्रीन पे जो आपको नंबर शो कर रहा है उस पर अगर आप व्हाट्सअप करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको हमारा लिंक मिल जाएगा। ऑटोमेटिकली ये होता है, आप जैसे ही व्हाट्सअप करोगे ना ऑटोमेटिकली आंसर आपको लिंक मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। Answer is the root two is the right answer. बहुत सारे स्टूडेंट धीरे धीरे जुड़ रहे हैं हमारे साथ, ये काफिला और भी बढ़ रहा है, काफ़ी भीड़ हो रही है इस लाइव क्लास में, OBJECTIVE टेस्ट में, और हम आपको सॉल्यूशन भी करवा रहे हैं, टेस्ट का आंसर भी दे रहे हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मददगार साबित होगा आपके एग्जाम के लिए, जो आपका एग्जाम होगा वो काफ़ी मददगार साबित होगा। क्वेश्चन नंबर 19, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं। प्रतिघात का मात्रक ओम, महो, फेराडे या एम्पियर, चार विकल्प। क्वेश्चन नंबर 19, चार विकल्प, प्रतिघात का एसआई मात्रक क्या होगा? चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहे हैं, बस किसी एक विकल्प का चयन करना है कि रियल आंसर ये क्या है। प्रतिघात का मात्रक, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, जल्दी से इसका आंसर दीजिए। काफ़ी स्पेशल क्लास है ये, छोटा सा ही रहेगा लेकिन काफ़ी स्पेशल रहेगा कि प्रतिघात का जो मात्रक होगा ये क्या होगा, ओम होगा, महो होगा, फेराडे होगा, एम्पियर होगा। चार विकल्प, क्वेश्चन नंबर 19, चार विकल्प स्क्रीन पे रखा हुआ है। चलिए, तो इसका जो आंसर है डियर स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट इसका आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही सही आंसर आ रहा है, लेकिन जो इसका रियल आंसर है वो देखिए, ये होगा ओम। ठीक है, प्रतिघात का जो मात्रक होगा वो ओम होगा। एक पेन और एक पेपर लेके बैठिए, अगर आपको ये आंसर नहीं पता है तो प्लीज़ इसको अपनी कॉपी में नोट करिए कि प्रतिघात, प्रतिघात का जो मात्रक होगा वो ओम होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, आपके सामने रखते हैं। मज़ा आ रहा है? अगर मज़ा आ रहा है तो नीचे लाइक का बटन है, प्लीज़ लाइक कर दीजिए। आप हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं डियर स्टूडेंट, टेलीग्राम पे भी हमारा चैनल है। और टेलीग्राम की खासियत ये है कि टेलीग्राम पे जो हमारा चैनल है Dream Classes के नाम से, उसको अगर आप JOIN करिएगा तो वहाँ पे क्विज स्टार्ट हो गया है जी, वहाँ पर भी OBJECTIVE क्वेश्चन का क्यूज करवाया जा रहा है, न्यूमेरिकल का क्यूज क्वेश्चन रहेंगे, चार विकल्प रहेगा, आंसर टिक लगाना है, वोटिंग होती है वहाँ पर, तो टेलीग्राम जरूर JOIN करिएगा। बाकी टेलीग्राम नंबर भी हम आपको दिख रहा है आपको स्क्रीन पर, ठीक है, ये टेलीग्राम नंबर है। बाकी आप टेलीग्राम पे जाकर Dream Classes सर्च करिएगा, दिख जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। क्वेश्चन नंबर 20, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर रखे हुए कि विद्युत आवेश का क्वांटक, जिसको हम, हम लोग कहते हैं ई एस यू मात्रक में होता है, कितना होगा? विद्युत आवेश का जो क्वांटक होगा ई एस यू मात्रक में होता है 4.78 into ten to the power minus ten, one point six into ten to the power minus nineteen, two point nine nine into ten to the power nine and minus one point six into ten to the power minus nineteen. चार विकल्प आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। विद्युत आवेश का क्वांटक ई एस यू मात्रक में होता है क्या? क्वेश्चन नंबर 20, चार विकल्प।
क्वेश्चन नंबर 20, चार विकल्प स्क्रीन पर दिख रहा है। धीरे धीरे जो है इस लाइव क्लास में भीड़ जो है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देख के, ठीक है, कि जिस तरह से बच्चे थे और बढ़ रहे हैं। और लाइव चैट में हमारा मानना है कि ज़्यादा चैट करना अच्छी बात नहीं है, हम अपने गोल पे ध्यान देंगे, अपने सिलेबस पे ध्यान देंगे, अपने कैरियर पे ध्यान देंगे। चैट वैट तो बच्चे हाय हेलो करते ही रहते हैं, पर उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है कि विद्युत आवेश का क्वांटक ई मात्रा। चलिए इसका आंसर बताएं। बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है A B C D, A B C D, ये तो आते ही रहता है बहुत सारे बच्चों का। मैं देख भी रहा हूँ, सबके नाम भी पढ़ रहा हूँ कि कौन क्या लिख रहा है, लेकिन जो रियल में आंसर होना चाहिए ना वो हमारा ट्वेंटी का डियर स्टूडेंट वो हमारा ए होगा। Four point seven eight into ten to the power minus ten is the right answer the ठीक है। विद्युत आवेश का क्वांटक ई एस यू मात्रक जो होता है वो four point seven eight into ten to the power minus ten होता है। एक बार लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को, ठीक है। और Dream Classes का ऐप जरूर डाउनलोड करिएगा अगर आपको क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है तो। तीन से चार महीने में पूरी तैयारी करवाई जाएगी शुरू से क्रैश कोर्स में, चार से पाँच टीचर उस कोर्स में रहते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें आपके लिए Dream Classes के थ्रू लाई गई है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा है कि एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन अनुपात अचर होता है। एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात जो होता है वो अचर होता है। पहला ऑप्शन दिया गया आवेश बटे विभवांतर, दूसरा ऑप्शन कुल आवेश बटे विभव, तीसरा आवेश तीसरा ऑप्शन कुल आवेश बटे विभवांतर और चौथा ऑप्शन नन ऑफ दी। चार विकल्प आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं। एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात अचर होता है। जल्दी से क्वेश्चन का चयन करिए, कौन सा आंसर सही होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, चार विकल्प स्क्रीन पे दिख रहे हैं आपको कि एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात अचर होता है। बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है, थोड़ा कम आंसर आ रहा है पिछले क्वेश्चंस के मुकाबले, लेकिन फिर भी ठीक है, बहुत अच्छा आंसर आ रहा है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, चार विकल्प। जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उसको अपनी कॉपी में पेन पेपर लेकर लिखे जरूर, क्योंकि मैंने ये जो टेस्ट सीरीज आपको दिख रही है ये five hundred previous years objective questions का है, यानी सिंपल सी बात है, इंपॉर्टेंट नहीं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। तो इक्कीस नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा डियर स्टूडेंट वो हमारा होगा कुल आवेश बटे विभव। नोट कर लो, एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात अचर होता है, वो आंसर होगा कुल आवेश बटे विभव। बहुत ही मजेदार क्वेश्चन था ये, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था और पूछेगा ये सब आपके एग्जाम्स में इस बार पूछे जाएंगे। एक कूलम आवेश सबसे हाईलाइटेड क्वेश्चन है, आज का सबसे हाईलाइटेड क्वेश्चन है, क्योंकि इस चीज़ की चर्चा हमने अपनी क्लास में भी की थी कि बाबू क्या होता है, नुन्नू क्या होता है। नहीं, एक कूलम आवेश किस कितने ई एस यू के बराबर होता है। पहला विकल्प जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है three into ten to the power nine, second option nine into ten to the power nine, third option is equal to eight point eight five into ten to the power minus twelve and none of the. चार विकल्प आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं। एक कूलाम आवेश की वैल्यू कितनी होती है?
जैसा कि मैं देख रहा हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर बहुत गति से आ रहा है, ठीक है, एकदम फास्ट पर, और approx eighty to eighty five percent student जो है ना वो करे सर एक कुलाम आवेश का जो ई एस यू मात्रक होगा ना वो होगा three into ten to the power nine, जैसा कि आपको ये ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, और बिल्कुल सही आंसर है जी, three into ten to the power nine is the correct answer. एक कुलाम आवेश की वैल्यू तीन गुणे दस पर पावर नौ ई एस यू के बराबर है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो इग्नोर ना करें, पेन और पेपर में, पेन और पेपर लेकर तुरंत क्वेश्चन लिख ले अपनी कॉपी में। क्लियर है? ये देखो आंसर हैं, चार पांच क्वेश्चन जो भी हमने अभी आपको करवाया है, सत्रह से लेकर बाईस तक के ये आंसर्स हैं, नोट कर लो डियर स्टूडेंट, बहुत काम देगा, नोट कर लो, बहुत काम देगा, ठीक है। चलो, कुलाम बल है, कैसा बल है? केंद्रीय बल है, विद्युत बल है, अगला ऑप्शन है ए और बी दोनों हो सकता है, या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। कुलाम्ब बल है, केंद्रीय बल, विद्युत बल, ए और बी दोनों, नन ऑफ these. चार विकल्प आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि कुलाम्ब बल कैसा बल है, केंद्रीय बल, विद्युत बल, ए और बी दोनों, नन ऑफ these. जल्दी से आंसर दीजिएगा, कुलाम्ब बल कैसा बल है। मैं देख पा रहा हूँ कि बहुत सारे आंसर आना शुरू हो गया है, लेकिन जो रियल आंसर है वो कुछ कुछ बच्चे दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चों के गलत आंसर आ रहे हैं। इस चीज़ को याद रखिएगा कि कुलाम बल केंद्रीय बल है, विद्युत बल है, ए और बी दोनों भी हो सकता है, नन ऑफ these. चलिए, मैं जैसा कि अगर बताना चाहूँ इस क्वेश्चन का आंसर, तो बाबू इस क्वेश्चन का जो रियल आंसर है आपने दे दिया, क्लियर है, आपने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया। अब हमारी बारी है कि देखते हैं कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए। ये पिछले चार पांच क्वेश्चन जो कराए गए थे उसके आंसर्स हैं, इसको नोट कर लो, ऊपर जैसे कि मैंने टिक लगा दिया है, ठीक है। और आपको अगर हमारे ऐप का लिंक चाहिए बाबू तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर देना, ठीक है, आपको हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। सिर्फ हाई हेलो कुछ भी लिख दोगे ना तो हमारी टीम वो ऑटोमेटिकली फिक्स होता है कि आपको लिंक मिल जाएगा, जो हमारा लर्निंग ऐप है। तो कुलाम्ब बल जो होगा ना बाबू, ये तेईस का सी आंसर होगा, ए और बी दोनों होता है, ये केंद्रीय बल भी है और विद्युत बल भी है, यानी कुलाम्ब बल केंद्रीय बल और विद्युत बल दोनों होता है, ठीक है, क्लियर है। चलो, ये बहुत हाईलाइटेड क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। बहुत सारे बच्चे इसका आंसर नहीं भी कर पाएंगे, पर कोई बात नहीं, हम लोग ट्राई करके देखते हैं कि यदि गोले पर आवेश टेन म्यूसी, म्यूसी की वैल्यू, म्यूसी का मतलब होता है माइक्रोफैराडे, ठीक है, माइक्रोकुलाम सॉरी, एक गो, यदि गोले पर आवेश टेन म्यूसी दस माइक्रोकुलाम हो तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स, ठीक है, का मान क्या होगा। यदि गोले पर आवेश टेन म्यू सी हो तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स का जो मान होगा वो कितना होगा। जैसा कि चार विकल्प स्क्रीन पे दिख रहा है, thirty six pi into ten to the power four newton metre square per coulomb, thirty six pi into ten to the power minus four newton metre square per coulomb, thirty six pi into ten to the power six newton metre square per coulomb and thirty six pi into ten to the power minus six newton metre per coulomb. जल्दी से बताइए।
क्वेश्चन नंबर 24, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। इसका जो अगला क्वेश्चन होगा वो इससे भी हाईलाइटेड क्वेश्चन है, जैसा कि आपको थोड़ा थोड़ा दिख भी रहा है question. Most previous years important क्वेश्चनों में से एक है जो अब हम आपको 25 नंबर बताने वाले हैं। फिलहाल हम लोग 24 पे डिस्कस कर लेते हैं और 24 का जो करेक्ट आंसर है, बहुत सारे बच्चे सही सही आंसर दे रहे हैं, बहुत बच्चों का गलत आंसर आया था। जो करेक्ट आंसर होगा वो है 36 pi into ten to the power four newton metre square per coulomb. कितना आंसर होगा? 36 pi into ten to the power four newton metre square per coulomb. अपनी कॉपी में नोट कर दीजिएगा। और अब हम लोग अगले सवाल की ओर आते हैं जो सबसे हाईलाइटेड क्वेश्चन है आज का, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे हाईलाइटेड, सबसे मजेदार क्वेश्चन है कि ई तीव्रता के विद्युत क्षेत्र में, ई तीव्रता के विद्युत क्षेत्र में पी द्विध्रुव आघूर्ण वाले विद्युतीय द्विध्रुव पर लगने वाला बल आघूर्ण, जिसको हम लोग कहते हैं टॉर्क, बराबर क्या फॉर्मूला होगा? P vector cross E vector, P vector dot E vector, E vector cross P vector या पी बाई ई। चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, आपको किसी एक विकल्प का चयन करना है। क्वेश्चन नंबर 25, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है कि ई तीव्रता के विद्युत क्षेत्र में पी द्विध्रुव आघूर्ण वाले विद्युत द्विध्रुव पर लगने वाला बल आघूर्ण, जिसको हम लोग टार्क बोलते हैं, जिसकी वैल्यू क्या होगी, मतलब उसका क्या फॉर्मूला होगा, टार्क बराबर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 25, चार विकल्प हैं। इस क्लास के बाद प्लीज़ मैं चाहूँगा कि एक इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। Dream Classes पर पहली बार आए हैं तो उसको Subscribe कर लीजिए चैनल को। पहली बार आए हैं तब, बार बार Subscribe नहीं होता है, एक बार होता है। उसके बाद बगल में घंटी का बटन होता है, वो दबा दीजिएगा। उससे क्या होगा ना कि जब भी हम कोई वीडियो बनाएंगे तो आपको एक नोटिफिकेशन चल जाएगा आपके फ़ोन में। तो Subscribe कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन का बेल दबा दीजिएगा, ठीक है। और कंटिन्यू इस तरह की वीडियोज़ आपको मिलते रहेगी Dream Classes पे। और Dream Classes का ऐप मैं बार बार बोल रहा हूँ, डाउनलोड कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। देन 25 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा P vector cross E vector is the correct answer, यानी 25 का जो हमारा आंसर होगा डियर स्टूडेंट वो ए होगा। और ये आज की क्लास यहीं पे हम लोग ख़त्म करते हैं, छोटा सा स्पेशल क्लास था। अगले क्लास में इससे और भी ज़्यादा क्वेश्चंस हम लेके आएंगे। ओके डियर स्टूडेंट, प्लीज़ मैं चाहूँगा कि आप हमारी इस वीडियो को, इस वीडियो में जितने भी आज के क्लास में जितने भी क्वेश्चन थे उसको अपनी कॉपी में नोट कर ले, ताकि आगे आपको परेशानी ना झेलनी पड़े। Okay, bye bye, take care.